नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रुदराक्ष का पानी पीने के फायदे वर्टिकल बार रुदराक्ष की माला पहनने के नियम फायदे दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं रुदराक्ष का पानी पीने के फायदे शिव पुरान में रुदराक्ष को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण बाते बताई गई हैं रुदराक्ष का पानी पीने से और रुदराक्ष की माला धारन करने से भगवान भोलेनाथ उनके भगतों पर प्रसन्न होते हैं तथा भक्तो पर भगवान शिव की कृपा बनी रहती है रुदराक्ष से भक्तो की मनोकामना पूर्ण होती है तथा काफी स्वास्थ्य संबंधी लाभ होता है रुदराक्ष का पानी पीने के फायदे निनलिखित है दिल को रखे हिल्थी रुद्राक्ष का पानी पीने से दिल के संबंधित रोग नहीं होता और किसी भी प्रकार की मानसिक बीमारी भी नहीं होती है नसों को रखे एकदम सही रुद्राक्ष का पानी पीने से नसों से संबंधित कोई भी बीमारी नहीं होती उनकी नसे हमेशा कार्य करती रहती है बढ़ती उम्र के साथ नसे कमजोर होती जाती है लेकिन रुदराक्ष का पानी पीने से ऐसा नहीं होता है नसों में कमजोरी नहीं आती है ब्लड प्रेशर को रखता है ठीक कई बार लोगों को बलड प्रेशर की तकलीफ काफी ज्यादा होती है उनका बलड प्रेशर कभी भी नियंतरण में नहीं रहता है कभी बलड प्रेशर बढ़ जाता है तो कभी बलड प्रेशर कम हो जाता है अगर किसी को बलड प्रेशर की समस्या है तो रुदराक्ष का पानी अचूप पीना चाहिए यह ब्लड प्रेशर वाले लोगों के लिए बहुत ही कारगर उपाए है याद शक्ती बढ़ाता है रुदराक्ष का पानी पीने से दिमाद पर काफी अच्छा असर पड़ता है इससे इंसान की याद शक्ती बढ़ती है इसके अलावा दिमाग की एकागरता शक्ती भी बढ़ती है आखों की जलन करता है कत्म अगर किसी को आखों में जलन हो रही है तो रुद्राक्ष के पानी से आखों को धोले इससे आपकी आखों की जलन तुरंट खत्म हो जाएगी कानों के दर्ध में देता है राहत अगर किसी को कान में दर्ध होता है तो रुदराक्ष के पानी की दो बूंद कान में डालने से कानों के गर्ट से छुटकारा मिलेगा रोगों को रखे दूर शास्त्रों में रुदराक्ष को अमरित माना गया है अगर रोजाना रुदराक्ष का पानी पीते हैं तो हमारा शरीर हमेशा रोग मुक्त रहता है रुदराक्ष का पानी कैसे तयार करे? रुदराक्ष का पानी तयार करना बहुत ही आसान है रात भर रुदराक्ष को शुद्ध पानी में रहने दे और सुबह उठकर खाली पेट यह पानी पी ले जिससे आपको उपर बताए गए फायदे होगे रुदराक्ष किस धागे में पहने? रुदराक्ष को लाल, पीला या सफेद धागे में धारन कर सकते हैं इसके अलावा रुदराक्ष को सोना, चांदी या तामबे में भी धारन किया जा सकता है रुदराक्ष की माला के फायदे रुदराक्ष की माला धारन करने से हमारे आसपास सकाराक्मक उर्जा बनी रहती है जो हमारे लिए सुरक्षा चक्र का काम करती है रुद्राक्ष की माला को अगर गले में धारन किया जाए तो लक्षमी की प्राप्ती होती है रुद्राक्ष से सामान्य बीमारी तो ठीक हो जाती है लेकिन लाइलाज बीमारी से भी रक्षा मिलती है इससे कैंसर जैसी बीमारी में भी रक्षन मिलता है भुतप्रेट, जादू टोना तथा बुरी शक्तियों से रक्षन मिलता है रुदराक्ष की माला पहनने के नियम रुदराक्ष को गला, कलाई और हरदय पर धारन किया जा सकता है रुदराक्ष को धारन करते समय ओम नम, शिवाय मंत्र का जाप जरूर करे श्रावन के सोंबार या फिर शिवरात्री के दिन रुदराक्ष धारन करना सर्वोत्तम माना जाता है रुदराक्ष धारन करने से पहले उसे शिवजी को समर्पित करे जो भी रुदराक्ष धारण कर रहा है, उसे सात्विक रहना चाहिए और आचर्ण शुद्ध रखना चाहिए रुदराक्ष की माला की कीमत रुदराक्ष की माला आप ओनलाइन माध्यम से मंगवा सकते हैं क्योंकि माला की कीमत उसकी लंबाई, कौन से रुद्राक्ष की माला आप मंगवाना चाहते हैं, इस सभी पर कीमत निर्भर होती है तथा अलग-अलग ऑन-लाइन वेबसाइट पर अलग-अलग कीमत होती है तो आप अपने हिसाब से चयन करके माला ले सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद